नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel Dhauladhar updates में। तो दोस्तों आज मैं आपके लिए एक बहुत ही बड़ी अपडेट लेके आया हूं। HP Police Bharti 2021 के रिलेटेड ये अपडेट रहेगी। तो पुलिस विभाग की तरफ से एक बड़ी अपडेट आई है, तो पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में बताएंगे क्या बड़ी अपडेट जो है पुलिस विभाग की तरफ से आई है। तो जो भी तैयारी कर रहे हैं भर्ती की, तो इस वीडियो को आप ज़रूर एंड तक देखें, क्योंकि आपके लिए ये वीडियो बनाई जा रही है, क्योंकि आप तक जो है ये लेटेस्ट अपडेट पहुंचनी चाहिए। तो जरूर एंड तक देखें वीडियो को। अगर आप हमारे चैनल पर नए विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन को जरूर प्रेस करें, ताकि आगे आने वाली जो भी भर्ती के रिलेटेड अपडेट होगी वो आपको हमारे चैनल पर सबसे पहले देखने को मिले। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। और अभी तक आपने अगर लाइक नहीं किया तो लाइक जरूर करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर कर दें। हिमाचल प्रदेश पुलिस में सिपाही के कुल तेरह सौ चौंतीस पदों के लिए होने वाली भर्ती की व्यवस्था पहले की तरह ही रहेगी। इस बार भर्ती के लिए आवेदन करने वाले युवाओं से मूल शुल्क के अलावा कोविड शुल्क के रूप में सौ रुपये अतिरिक्त लिए जाएंगे। इस शुल्क का उपयोग भर्ती प्रक्रिया के दौरान प्रदेश सरकार की ओर से तय कोविड प्रोटोकॉल लागू करने में किया जाएगा। तो आगे भी इन्होंने अपडेट बताई है, बताते हैं अभी। कोविड के चलते पुलिस मुख्यालय ने सरकार को पत्र लिखकर शेड्यूल में बदलाव की अनुमति मांगी थी। तो शेड्यूल में जो है पुलिस मुख्यालय ने अनुमति मांगी थी सरकार थे, कहा था कि कोविड की वजह से शारीरिक दक्षता परीक्षा कराने की बजाय पहले लिखित परीक्षा करवा दी जाए। तो इन्होंने प्रस्ताव भेजा था कि जो फिजिकल टेस्ट है उसको पहले ना करवाकर जो रिटन एग्ज़ाम होता है तो वो करवा दी जाए। इससे लिखित परीक्षा में उत्तीर्ण न होने पर काफ़ी अभ्यर्थी बाहर हो जाएंगे और पास होने वाले अभ्यर्थियों की जो शारीरिक दक्षता परीक्षा के दौरान पुलिस लाइनों या केंद्रों पर कोविड प्रोटोकॉल के अनुसार व्यवस्था करने में आसानी होगी। तो बताते हैं अभी आगे कि क्या जो है डिसीज़न आया है। तो हालांकि सरकार ने इस पर लंबे समय तक जवाब नहीं दिया। ऐसे में अब पुलिस मुख्यालय ने तय किया है कि पुरानी व्यवस्था में ही भर्ती को कराया जाएगा। तो कोई भी जवाब लंबे समय तक नहीं दिया गया सरकार की तरफ से। तो जैसे कि पहले होता था, फिजिकल टेस्ट पहले होता था, उसके बाद रिटन एग्ज़ाम होता था, फिर इंटरव्यू होता था और उसके बाद ट्रेनिंग के लिए भेज दिया जाता था जो सिलेक्टेड कैंडिडेट्स होते थे। तो आगे बताते हैं हम अपडेट। फिलहाल सरकार से इंटरव्यू को लेकर निर्णय के लिए मुख्यालय इंतजार कर रहा है। तो इंटरव्यू होगा या नहीं होगा, इसके लिए जो पुलिस मुख्यालय है वो इंतज़ार कर रहा है सरकार से। तो सिपाही भर्ती में कुल तेरह सौ चौंतीस पदों को भरा जाना है। इनमें सेवन सॉरी नाइन सेवेंटी सिक्स पद पुरुष और two seventy two sixty seven पद जो हैं महिला कांस्टेबल के हैं। तो इसके अलावा कांस्टेबल चालक के इक्यानवे पदों के लिए भी आवेदन मांगे जाने हैं। तो दोस्तों जो इंटरव्यू है अगर उसकी अपडेट अगर मिलेगी तो आपको ज़रूर हम वीडियो के माध्यम से आप तक पहुंचाने की जो है कोशिश करेंगे। तो दोस्तों, ये आज की जो लेटेस्ट अपडेट मैंने आपको बताई कि जो पहले इन्होंने कुछ बदलाव करने के लिए सोचा था कि बदलाव करेंगे, जो रिटन एग्ज़ाम होगा वो पहले ले लेंगे, तो रिटन एग्ज़ाम में जो कैंडिडेट्स रिटन एग्ज़ाम में क्वालिफाई करेंगे तो वही कैंडिडेट्स जो हैं फिज़िकल टेस्ट में जाएंगे। तो इससे जो है जो कैंडिडेट्स की जो संख्या होती है वो कम हो जाती है इसमें, क्योंकि कोविड के चलते जो है काफ़ी जो है ध्यान रखना पड़ता है कोरोना वायरस के कारण। तो अब तो पुरानी व्यवस्था की जैसे थी वैसे ही भर्ती होगी। तो देखते हैं अब आगे जो इंटरव्यू के ऊपर क्या अपडेट आती है। और आपको जो प्रीवियस वीडियो मैंने डाली थी तो अगर आपको वो देखनी है तो नीचे लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा या ऊपर आपको आई बटन में लिंक मिल जाएगा, तो वहाँ से आप देख सकते हो। तो आज के इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नई वीडियो में नई अपडेट के साथ। जय हिंद, जय हिमाचल।